जीबन में सबसे आगे निकलना चाहिए बोट तो औरो से काफी आगे निकल गया है सबसे आगे निकलो गैस यह ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जो हमें रोज लाइट में बोलने होते हैं इस प्रका की सेंटेंसेस को आज हम इंग्लिस में सिखेंगे आपने नोटिस के होंगे इन service sentences में एक चीज कमन है वो है आगे निकल जाना आगे निकल जाना इसे हम इंग्लिस में कहते हैं get ahead of चलिए इसका complete structure दिख लेते हैं पेले आपको लिखना पड़ेगा subject इसके बाद helping bar helping bar के बाद आपको यूज कर देने get ahead of इसके बाद object और last पर other words मैं आपको वता दो अगर helping bar आएगा तो लिखेंगे नहीं तो नहीं 10s के इसाफ से और भी एक चीज में आपको clear कर दूँ यहां पर जो gate देख रहे हैं we should get ahead of everyone in life we should get ahead of everyone in life वो तो औरो से काफी आगे निकल गया है he has got ahead of others he has got ahead of others कटिन परिश्रम करके तम सब से आगे निकल सकते हो you can get ahead of everyone by working hard you can get ahead of everyone by working hard सब से आगे निकलो get ahead of everyone get ahead of everyone वो क्लास में सब से आगे निकल गया he got ahead of everyone in the class he got ahead of everyone in the class करके इस आगे निकलो करते हैं दो तब जसे कि तो आगे